Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Satya Prakash ji, सबसे पहले तो आज संविधान दिवस है, इसलिए मैं सभी अपने साथियों को जो साथ जुड़े हुए हैं, जो नहीं भी जुड़े, सभी को आज के इस पवित्र और पावरफुल दिन की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और अकेला बधाई देना ही कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि बधाई दे देने से जो इंसान की ड्यूटी है वो ख़त्म नहीं हो जाती। हम संविधान पे मैंने बहुत कुछ सुना है जब से जुड़ा हूँ। हम संविधान के साथ क्या हो रहा है, संविधान हमें क्या नहीं दे पा रहा है, इस पे बहुत लंबी चौड़ी बात मैंने सुनी है। लेकिन ये हम हमेशा भूल जाते हैं कि संविधान राइट्स एंड ड्यूटीज़ दोनों का बैलेंस करके बनाया गया है। अगर हम संविधान को समझ लेते, मैं जो समझ रहा हूँ कि अगर हम बाबा साहब को समझ लेते और संविधान को समझ लेते और जो जो रास्ते बाबा साहब ने बनाए थे उनके ऊपर चल जाते, तो आज हमें ये दिन देखने को नहीं मिलते। इसकी सबसे बड़ी जो समस्या मुझे नज़र आ रही है, मैं बहुत देर से इसके बारे में बहुत गंभीरता से सोचता हूँ, वो ये है कि बाबा साहब जो लड़ाई लड़ते रहे वो तकरीबन तकरीबन अकेले ही लड़ते रहे, और उन्होंने महाराष्ट्र के लोगों ने उनको कुछ साथ दिया, जिसके साथ एक मूवमेंट चली और उस मूवमेंट से जो हमें अधिकार मिले, बाबा साहब Ambedkar ने जो सत्याग्रह किए, वो सारे सारी चीज़ें अगर हम कैलकुलेट करके कंक्लूड करें तो संविधान में आकर कंक्लूड हो जाती हैं। बाबा साहब ने वो सारे अपने जो अनुभव थे वो सारे संविधान में डाल दिए, वो एक कंक्लूजन था। लेकिन उसके साथ साथ बाबा साहब ने ये भी कहा हमें कि भाई अगर तुम छोटे एम रख के चलोगे, सबसे जो मुझे दिक्कत आती है लोगों के साथ कि अगर तुम छोटे एम रख के चलोगे तो छोटे रह जाओगे, अगर बड़ा एम लेके चलोगे तो बड़े लोग हो जाओगे। मैं हमेशा मुझे मेरी अपनी सर्विस जब मैं बोइंग में काम कर रहा था एज इंजीनियर तो बहुत बढ़िया जॉब थी, बड़ी अच्छी पे थी, लेकिन बोइंग मुझे अनाथ करके अमेरिका चले गए, मैं यहाँ पीछे रह गया। तो मेरे मन में ये आया कि अब जो जगह जो मतलब जिस मैं जॉब से हटा हूँ, अगर मैं उससे कोई अच्छा ना किया तो फिर तो मेरे पढ़ने का समझने का जो सारा काम खत्म हो जाएगा।
तो इसलिए मैं बिज़नेस में आया और जैसे ही मैं बिज़नेस में आया तो बिज़नेस में भी अगर मैं पैसा ही कमाना होता, मैं खुले तौर पे ये कह रहा हूँ कि अगर पैसा ही कमाना होता तो मैं 20 कंट्रियों में बाबा साहब का झंडा लेकर नहीं घूमता। और मैं 20-25 स्टेट्स में इंडिया में आकर एक साल में पाँच पाँच छः छः बार स्टेट्स में नहीं घूमता, ऐसी ऐसी बस्तियों में नहीं जाता जहाँ लोग बैठने के लिए भी बड़ी समस्या हो रही है, खाने के लिए भी, चाय पीने के लिए भी समस्या है। इतनी मुझे मुझे याद है मैं राजकोट एक बस्ती में गया, वहाँ बैठे और उन्होंने चाय दी मुझे एक कप, और वो चाय पे उतनी मक्खियाँ, इतनी मक्खियाँ बैठी हुई थी कप के ऊपर। अब क्या किया जाए? अगर मैं नहीं पीता तो उनको बुरा लगता है, अगर मैं पीता हूँ तो बीमार होने के चांसेस हैं। तो फिर भी आपको ऐसी कुर्बानियाँ करनी पड़ेगी ताकि संविधान के साथ आप लोगों को जोड़ पाएँ, उनको समझा पाएँ कि बाबा साहब की कुर्बानी इससे बड़ी है। बाबा साहब की कुर्बानी तो मैं तो हमेशा ही कहता हूँ कि तेरी बुलंदियों को कोई शो नहीं पाया और तेरे मुकाबल का कोई हो नहीं पाया। आए तो बहुत हवा में उड़ने वाले, पानी पे चलने वाले लोग, लेकिन भारत का संविधान कोई लिख नहीं पाया और मूल निवासियों को कोई अधिकार दे नहीं पाया। सिर्फ़ सिर्फ़ अगर ये अधिकार हमें मिले हैं तो बाबा साहब से मिले हैं। लेकिन एक बात हम फिर भूल जाते हैं कि बाबा साहब ने ये भी कहा था कि भारत का जो इतिहास है वो दो धर्मों के बीच में, या दो पंथों के बीच में कह लो, या दो सेक्ट के बीच में, या दो रेसेस के बीच में लगातार चलती आई लड़ाई है। एक है बुद्ध धर्म और दूसरा है ब्राह्मण धर्म। और हम समझते हैं कि संविधान बना दिया तो बाबा साहब ने हमें सारे रास्ते साफ़ कर दिए। नहीं, बाबा साहब जब से इस क्रांति में जुड़े थे तब से बाबा साहब को जितनी मुश्किलें ब्राह्मणवाद दे सकता था उन्होंने दी। इसके बावजूद भी जो भी बाबा साहब हमें दी, इसलिए उन्होंने बाबा साहब ने, मुझे ये लगता है अल्टीमेटली कि बुद्ध धर्म हमें इसलिए दिया था कि अगर हम छोटी छोटी जातियों में छोटे छोटे एम लेकर छोटे छोटे काम करने में व्यस्त रहेंगे तो हम कभी भी भारत के शासक नहीं बन पाएँगे। अगर हम छोटे छोटे अपने संगठन छोड़कर, छोटी जातियों से बाहर निकलकर एक बड़ा संगठन बनाते हैं, एक बहुत बड़ा धर्म के रास्ते पे चल के इकट्ठे हो जाते हैं, तो हमारी ताकत इतनी होगी, हम बहुत नंबर में ज़्यादा हैं कि जो हमारा दुश्मन है हमारी तरफ नज़र भी उठा के नहीं देख पाएगा। लेकिन आ, हमने, क्योंकि हमें सब कुछ मुफ्त में मिल गया था, मैं जहाँ लोग जो हैं उनको भी, जहाँ जो नहीं है जहाँ, क्योंकि हर चीज़ मैं अपनी तरफ से देख के कहता हूँ कि मैं पंजाब से मेरी कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, बाबा साहब की मूवमेंट में मेरे माँ बाप की कोई नहीं है, दादा दादी की कोई नहीं है, लेकिन फिर भी सारे अधिकार मुझे मिल गए पंजाब में, तो इसलिए मुझे कोई उनकी ज़्यादा कदर नहीं है। और अगर मेरे घर में दो चार तस्वीरें ऐसी लगी होती जैसे आज किसानों के घरों में लगी हुई हैं कि ये उस प्रोटेस्ट में गया था और वहीं मर गया, और ये इसका, इसको हार्ट अटैक हो गया, ये हॉस्पिटल में पड़ा है, इसकी टांग टूट गई, इस पे, इस पे लाठी चार्ज हुआ, तो ऐसी चीज़ें हमें इंस्पायर करती, मोटिवेट करती कि हम बाबा साहब के इस दिए हुए संविधान की कदर करें, कदर ही नहीं करें, उसकी रखवाली करें, उसके, उसके ऊपर तन मन धन से अपना निशावर कर दें ताकि हमारा संविधान बचे रहे, हमारे राइट्स बचे रहें। क्योंकि हमें मुफ्त में मिले गए, इसलिए easy come and easy go. आज मुझे जो दिखाई दे रहा है भारत में वो बहुत ही भयंकर, बहुत ही भयंकर एक नज़ारा है जिसके ऊपर कोई चाहे माने कोई चाहे ना माने। मुझे तो बहुत दुख होता है कि जो लोग मेरे अमेरिका में बैठे हैं, कनाडा में बैठे हैं, यूरोप में बैठे हैं, वो भी इस छोटे छोटे संगठनों से, वो भी इस छोटी छोटी मानसिकता से उभर कर एक बड़ा संगठन बनाकर आ, अपने आप को और अपने आने वाले बच्चों को, जहाँ हम जिन लोगों को पीछे छोड़ा है इंडिया में, उनके लिए अगर कुछ कर सकें तो हम करें, नहीं करते। हमें अपना छोटा छोटा अहंकार, छोटी छोटी जाति, अरे जब चूड़ा चमार मुझे भारत में पंजाब में कहा जाता था तो मैं लड़ता था, सौ बार मार खाई, सौ बार पीटा। आज लोग छाती ठोक ठोक के कहते हैं कि मैं चमार हूँ, चमार ही नहीं मैं ग्रेट चमार हूँ। मुझे समझ नहीं आती कि इसमें क्या ग्रेटनेस है। तो दुख इस बात का होता है कि हम अगर अपनी छोटे छोटे इस जेलों से आज़ाद नहीं होंगे और बड़े सागर में जैसे बुद्ध धर्म में शामिल नहीं होंगे तो मुझे कोई रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। इसलिए मैं कोई बड़े बड़े प्यार से मैं सुन रहा था। दूसरे जो चीज़ें, ये एक तो सवाल खड़े हुए थे कि भाई क्या आ, हमें अपने आ, सरकार के भरोसे पे रहना चाहिए। एक सवाल आया था कि हमें सरकार के भरोसे पे रहना चाहिए, तो मेरा उनसे कहना ये है कि हाँ, सरकार के भरोसे पे रहना चाहिए, लेकिन सरकार को अपने भरोसे से चलाना चाहिए। वो हमारी डिक्टेशन से डिक्टेशन से चले, वो हमारे भरोसे पे रहे कि ये लोग साथ देंगे तो मैं सरकार चला पाऊंगा, नहीं तो नहीं चला पाऊंगा। दूसरा, अभी जो हमें हमारे पास समय नहीं है, हमारे पास ये है, ये छोटी छोटी चीज़ें जब तक हम नहीं छोड़ेंगे तब तक हम भारत के संविधान को, बाबा साहब Ambedkar को के साथ गद्दारी करते रहेंगे। इससे छोटा शब्द मेरे पास है नहीं। हम उनके साथ गद्दारी करते रहेंगे। अगर उनके साथ गद्दारी करेंगे तो मान लो, मान के चलो कि हम आने वाले अपनी नस्लों के साथ, अपनी पीढ़ियों के साथ, अपने बच्चों के साथ गद्दारी करेंगे। बाबा साहब तो अब वापस आने वाले नहीं देखने के लिए। इसलिए मेरी ये रिक्वेस्ट है सभी को, आज अगर इस संविधान दिवस पे हम अगर एक शब्द ले लेते हैं कि यस, आज तक जो कुछ हमसे गलतियां हो गई हो गई, आज से हम कसम खाते हैं, आज, आज से हम संकल्प लेते हैं कि हम इकट्ठे होकर अपनी इतनी ताकत बनाएंगे, किसी से मांगेंगे नहीं और किसी के सामने हाथ नहीं जोड़ेंगे, हम अपनी ताकत बनाएंगे, उस ताकत के बलबूते पे हर चीज पाएंगे। और मैं भरोसा दिलाता हूं आपको, आप इकट्ठे हो जाओ, हर चीज आपको मिलेगी और जितनी चाहोगे मिलेगी और जब चाहोगे मिलेगी, जैसी चाहेगे मिलेगी। तो सिर्फ केवल आपके इकट्ठा होने पे है। अ, सुधीर जी ने बहुत अच्छा आज, अ, स-, जो, अ, संकल्प, अ, सॉरी, मुझे भी हिंदी बोलने में कई बार
कंसेप्ट।
कंसेप्ट जो दिया, हाँ, कंसेप्ट जो दिया वो बहुत बढ़िया है। अ, सुधीर जी सिर्फ ये कंसेप्ट हमें कोई एजुकेट करने के लिए नहीं देते, इसको अपनाकर ड्यूटी, ये हमारी एक ड्यूटी लगा रहे हैं कि इस ड्यूटी को आपको अपनाना है और जब तक आप इस ड्यूटी को नहीं अपनाएंगे, आप नारे लगाते रहो, आप शाउट करते रहो, आप पोस्टें डालते रहो, आप जो कुछ भी करते रहो, कुछ भी मिलने वाला नहीं है। मिलेगा तो मिलेगा, जुड़ने से मिलेगा, इकट्ठे होने से मिलेगा, इकट्ठे होकर काम करने से मिलेगा। और इकट्ठे होना ही नहीं है, इकट्ठे रहना है, देर तक इकट्ठे रहना है, तो ही आप सबको पा-, पाओगे। इन्हीं शब्दों के साथ आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अ, जय भीम, नमो बुद्धाय, जय भारत, जय संविधान।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.